आज मैं बनाऊँगी भजिया यानी कि पकौड़ा। गुजरात में हम पकौड़े को भजिया बोलते हैं। तो ये पकौड़े बनाने में बहुत ही आसान है, बहुत ही टेस्टी लगते हैं और फटाफट से बन भी जाते हैं। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मिर्ची के पकौड़े बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए मिर्ची, जो मोटी वाली मिर्च आती है वो लेनी है हमें, वो बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है। तो उससे हम आज भजिया बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने मिर्च ले ली है और उसे अच्छे से धो लिया है और उसे पोंछ भी लिया है। साथ में मैं आज आलू के भी थोड़े से पकौड़े बनाऊँगी, तो साथ में मैंने दो आलू भी ले लिए हैं और थोड़ी सी सिंपल मिर्च भी मैंने ले ली है। सबको अच्छे से धो के पोंछ लेना है और अब एक बर्तन में ले लेंगे तीन कप बेसन। इसके अंदर डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच हींग, दो चम्मच मैंने अदरक मिर्च लहसुन का पेस्ट लिया है, दो चम्मच ले लेंगे दही और आधा कप ले लेंगे चावल का आटा। चावल का आटा डालने से ये जो पकौड़े हैं बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अगर आपको क्रिस्पी पकौड़े पसंद है तो चावल का आटा ज़रूर डालें, वरना उसे आप स्किप भी कर सकते हो। चलिए अब बैटर रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप जितना पानी लिया है और थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बैटर रेडी करेंगे। एक साथ सारा पानी नहीं डालेंगे, सारा पानी एक साथ डाल देंगे तो इसमें लम्प्स पड़ सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे तकरीबन डेढ़ कप जितना पानी लगा है, तो तीन कप बेसन और डेढ़ कप पानी, ये मेज़रमेंट परफेक्ट है। तो चलिए यहाँ पे हमारा बैटर एकदम रेडी है, तो उसे ढक कर रख देते हैं साइड में। और अब तेल को हम गर्म करने के लिए रख देंगे। गैस की फ्लेम को अभी हम एकदम लो रखेंगे क्योंकि अभी पकौड़े तलने में थोड़ी सी देर है, लेकिन पहले से ही तेल गर्म करने के लिए रख देंगे तो जब भी हमें ज़रूरत होगी तब तेल एकदम अच्छे से गर्म हो चुका होगा। चलिए अब ले लेते हैं एक मिक्सचर जार, उसके अंदर डाल देंगे नमकीन। तो यहाँ पे मैंने खट्टा मीठा वाला नमकीन लिया है। मैंने यहाँ पे दस रुपये वाले तीन पैकेट्स लिए हैं। आपको जैसा नमकीन पसंद है आप वैसा ले सकते हो। तो इसे मैंने मिक्सचर में अच्छे से क्रश कर लिया है। उसके अंदर डाल दी है थोड़ी सी धनिया पत्ती और आधा नींबू मैंने इसके अंदर निचोड़ दिया है। चलिए अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह का मिक्सचर हमारा होना चाहिए। अगर आपको लगे कि आपका मिक्सचर थोड़ा सा सूखा है तो आप इसके ऊपर थोड़े से पानी के छींटे डाल सकते हो। अब मैंने इसके अंदर डाल दी है मूंगफली, जिसे मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था और मिक्सचर में थोड़ा सा क्रश कर लिया है। थोड़े से तिल भी डाल देंगे, उसे भी मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था। और अब इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि मूंगफली और तिल हमने इसके अंदर ऐड किए हैं तो थोड़ा सा नमक हम डालेंगे। और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेना है तो हमारा ये मिक्सचर एकदम रेडी है। चलिए अब मिर्च ले लेते हैं और इसमें बीच में एक कट लगा लेते हैं और इसके अंदर से ये जो बीज और रेशे हैं वो हम निकाल लेंगे, क्योंकि इसके अंदर हम स्टफिंग करेंगे। तो ये देखिए सारी मिर्च में से मैंने बीज और रेशे निकाल लिए हैं, ये बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं। और अब ये जो मिर्च है उसके हम दो टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि इसे हमें फ्राई करना है। अगर हम साबुत ही इसे फ्राई करेंगे तो ये फट भी सकती है तेल में। चलिए अब ले लेते हैं आलू। मेरे बच्चों को आलू के पकौड़े बहुत ही पसंद है, वो मिर्ची के कम खाते हैं तो बच्चों के लिए मैं ख़ास ये आलू के पकौड़े बना रही हूँ तो इसे इस तरह हमें स्लाइस कर लेना है। तो ये देखिए, इतना मोटा स्लाइस होना चाहिए। आप डायरेक्ट चाकू की हेल्प से भी इसे स्लाइस कर सकते हो, लेकिन ये जो मशीन है, उससे एकदम इवनली ये स्लाइस हो जाते हैं। यहाँ पे मैंने आलू को बिना छीले ही स्लाइस कर लिया है। अगर आप चाहो तो इसे छील कर भी स्लाइस कर सकते हो। चलिए अब आलू को मतलब कि स्लाइस को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेते हैं और एक किचन टाल पे इसे सूखने के लिए रख देते हैं। मैंने और एक किचन टाल से इसे ऊपर से भी अच्छे से सुखा लिया है और ऊपर से थोड़ा सा नमक छिड़क दिया है। अभी नमक छिड़कने से आलू के अंदर नमक का टेस्ट आ जाता है और जब हम पकौड़े खाएँगे तो अंदर से फीके नहीं लगेंगे। चलिए अब ये जो मिर्च है उसके अंदर हम स्टफिंग कर लेते हैं। तो ये जो हमने मसाला बनाया था वो मसाला इसके अंदर अच्छे से भर लेना है। तो अच्छे से दबा दबा के इसके अंदर मसाला भर लेंगे तो इस तरह सारे मिर्च को हम फिल कर लेंगे। चलिए सारे मिर्च हमारे एकदम रेडी है और यहाँ पे हमारा बैटर भी एकदम रेडी है रेस्ट करके। तो बैटर के अंदर डाल देंगे थोड़ा सा सोडा, मतलब कि खाने वाला सोडा, आप बेकिंग सोडा भी डाल सकते हो। तो चुटकी भर मैंने सोडा लिया है और ऊपर दो से तीन ड्रॉप्स मैंने लेमन जूस के डाल दिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हमारा तेल भी अच्छा खासा गर्म हो गया है। फ्लेम को अभी हमें मीडियम टू लो रखना है और ये जो पकौड़े हैं उन्हें बैटर में डिप करके इसके अंदर डाल देना है। तो एक बारी में आपकी कढ़ाई में जितने पकौड़े आ सके उतने आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चार मिर्ची के पकौड़े डाल दिए हैं और मीडियम फ्लेम पे इसे मैं हमें फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए, इस तरह चिमटे की हेल्प से इसे पलट लेना है और दोनों तरफ से हमें इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो ये फटाफट से फ्राई हो जाते हैं दो से तीन मिनट में। तो ये देखिए, पकौड़े हमारे एकदम रेडी हैं। तो चलिए अब इन्हें निकाल लेते हैं और अब गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो कर देना है और ये जो आलू के पकौड़े हैं उसे भी हमें फ्राई कर देना है। तो इस तरह बैटर में डिप करके स्लाइस को इसे भी हमें फ्राई करने के लिए रख देना है। सारे स्लाइस तेल में डल जाए उसके बाद गैस की फ्लेम को हमें हाई कर लेना है और दो से तीन मिनट के लिए इसे फ्राई कर लेना है। ये भी दो से तीन मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाएँगे। तो ये देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और अब इसे भी हमें निकाल लेना है। तो आप देख सकते हो कि कितने बढ़िया पकौड़े हमारे बनके एकदम रेडी हो चुके हैं, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। इसके अंदर हमने चावल का आटा डाला है तो बाहर से अच्छे से क्रिस्पी बनेंगे और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। चलिए अब मिर्च को भी फ्राई कर लेते हैं। तो इस तरह झारे के अंदर ही मिर्च को डालना है और इसे फ्राई कर लेना है। पकौड़े के साथ मिर्च बहुत ही अच्छी लगती है। मिर्च के ऊपर थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे। चलिए अब पकौड़े को हम कट कर लेते हैं। तो आपको मैं दिखाती हूँ मिर्ची का पकौड़ा कट करके। तो ये देखिए इसके अंदर का स्टफिंग और देखने में बहुत ही बढ़िया है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं, फटाफट से बन जाते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है और फटाफट से बन जाती है। तो इस बारिश में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।